Hello friends, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको spider treatment के बारे में बताने वाला हूं, जो घर के अंदर मकड़ियां हो जाती हैं और वो जाले लगाती हैं सब जगहों पर, बहुत बुरी लगती हैं, तो उसका ट्रीटमेंट आप कैसे कर सकते हैं वही सब इस वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बात क्लियर कर देता हूं। दोस्तों जितनी भी वीडियो मेरे चैनल पर यूट्यूब पर आपको मिलेंगी, उन सभी वीडियो के नीचे मैंने सभी दवाइयों यानी पेस्टिसाइड के लिंक दिए हुए हैं, जहां पर आप जाके करंट रेट चेक कर सकते हैं और वहां से जाके बाई भी कर सकते हैं। ये बात मैं आपको मैं इसलिए बता रहा हूं कि कुछ लोगों के मेरी वीडियो देखने के बाद कॉल आते हैं कि सर ये दीमक का केमिकल कहां मिलेगा, सर ये Mosquito ट्रीटमेंट का केमिकल कहां मिलेगा, खटमल के लिए केमिकल कहां मिलेगा। तो इस तरह के फोन मेरे पास आते हैं वीडियो देखने के बाद। तो आप सभी लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। वीडियो के नीचे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है वहां पर आपको सभी पेस्टिसाइड के लिंक मिल जाएंगे, वहां पर आप जाके आराम से उनके करंट रेट चेक कर सकते हैं और वहां से जाके परचेज भी कर सकते हैं। अमेजोन वाले आपके घर पर डिलीवर कर देंगे। ठीक है दोस्तों, एक रिक्वेस्ट और है मेरी आपसे कि दोस्तों मैं जो भी वीडियो आप लोगों के लिए बनाता हूं बड़ी मेहनत से बनाता हूं, तो आपसे एक रिक्वेस्ट है, प्लीज अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं और नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियो आपको फ्यूचर में मिलती रहें। और आप पुरानी वीडियो भी मेरी देख सकते हैं, वो भी बहुत अच्छी हैं, जैसे कि टर्माइट ट्रीटमेंट के ऊपर हो गई, Mosquito ट्रीटमेंट के ऊपर हो गई, खटमल के ऊपर है, वो सब भी आपको इस चैनल पर मिल जाएंगी। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दोस्तों स्पाइडर यानी मकड़ी, पूरे वर्ल्ड के अंदर स्पाइडर की अड़तालीस हजार से ज्यादा स्पीसीज मिलती हैं, जिनमें से कुछ ही स्पीसीज जहरीली होती हैं। लेकिन जो हमें अपने इंडियन घरों के अंदर मिलती हैं वो स्पीसीज जहरीली नहीं होती, लेकिन जो घर के अंदर वो नेट बनाती हैं उससे बहुत ज्यादा इरिटेट होता है इंसान देख के उसको। हम अपने घर के अंदर देखते हैं तो हमें बहुत ज्यादा इरिटेशन होती है। तो बात आती है अब इसको ट्रीटमेंट कैसे करें जिससे कि हमारे घर के अंदर स्पाइडर ना हो। इसके लिए वैसे तो मार्केट में बहुत सारे पेस्टिसाइड आपको मिल जाएंगे, लेकिन जो डब्ल्यू एच ओ अप्रूव्ड है और बेस्ट पेस्टिसाइड है और हमारी इंडियन गवर्नमेंट ने भी जिनको अप्रूव किया हुआ है और हमारी हेल्थ के लिए भी सेफ है, केवल मैं आपको इस तरह के केवल दो पेस्टिसाइड के बारे में बताने वाला हूं। एक तो है Temprid S C, जो कि मकड़ियों के अलावा आंट, घर के अंदर कॉकरोच, इसके अलावा आपका Mosquito और जो घर के अंदर फ्लाइज होती हैं उन सबके ट्रीटमेंट के लिए यूज होता है। ये एक ऐसा अकेला पेस्टिसाइड है दोस्तों जो पचास तरह के इंसेक्ट के लिए आप यूज कर सकते हैं। दोस्तों Temprid के अंदर बीटा साइफ्लूथ्रिन और इमिडाक्लोप्रिड होता है, जो इसको बहुत ही ज्यादा लीथल बनाता है। दोस्तों Temprid के अलावा जो दूसरा इंसेक्टिसाइड सबसे बेस्ट है उसका नाम है आइकॉन पाउडर। इसके अंदर lambda cyhalothrin ten percent W P form में होता है, यानी वेटेबल पाउडर। डब्ल्यू पी से मतलब है wettable powder ten percent. Ten percent मतलब है कि टेन परसेंट इसके अंदर जो है इंसेक्टिसाइड है, बाकी नाइंटी परसेंट दूसरे अदर सब्सटेंस हैं। और डब्ल्यू पी फॉर्म वाले जितने भी पेस्टिसाइड होते हैं दोस्तों, उनका जो रिजल्ट होता है वो लॉन्ग लास्टिंग होता है, बहुत लंबे समय तक वो आपको इफेक्ट देगा। आपके घर के अंदर जो है कोई भी इंसेक्ट जैसे कि मच्छर, मक्खी, कॉकरोच, और आपका चींटियां और आपका जो है स्पाइडर ये पैदा नहीं होने देगा। दोस्तों ये दोनों ही पेस्टिसाइड बहुत ही जबरदस्त हैं, आपका जो मन करे वो ले सकते हैं। इन दोनों ही पेस्टिसाइड के लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं, वहां से जाके आप परचेस कर सकते हैं और अपने घर के अंदर यूज कर सकते हैं। दोस्तों ये तो थी जानकारी पेस्टिसाइड के बारे में। अब इन पेस्टिसाइड को यूज करना कैसे करना है वो भी मैं आपको बता देता हूं। दोस्तों इन पेस्टिसाइड को यूज करने के लिए आपके पास एक अच्छा पंप होना जरूरी है। अगर आप अपने घर के अंदर यूज करना चाहते हैं या अपने बगीचे में यूज करना चाहते हैं, या तो इसके लिए आप ये वाला पंप ले लें एस पी का। ये छह लीटर का पंप है और ये बहुत ही अच्छा पंप है। ये दो मॉडल आते हैं, छह लीटर वाला और तीन लीटर वाला। ये बहुत ही शानदार पंप है दोस्तों, एक बार इसे आप ले लें, बीस से पच्चीस साल तक चलता है। इसका यूज आप पेस्टिसाइड के लिए भी कर सकते हैं घर के अंदर स्प्रे वगैरह में, और अगर आपको अपने पेड़ पौधों को पानी देना है या बगीचे में कुछ और काम करने हैं तो उसमें भी इसको यूज कर सकते हैं, क्योंकि इसकी जो स्प्रे की जो धार है वो बहुत ही लंबी है। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा ये एक पांच लीटर का पंप ये आता है, लेकिन इसका रिजल्ट बहुत अच्छा नहीं है, इसकी धार बहुत लंबी नहीं होती है। ये नॉर्मल काम में आप ले सकते हैं और ये दो तीन महीने चार महीने के अंदर खराब भी हो जाते हैं। इसके अलावा ये तीसरा पंप है जो दो लीटर में है, ये आप यूज कर सकते हैं छोटे मोटे पेड़ पौधों के ऊपर, घर के अंदर जो गमले वमले होते हैं, और अपने घर के अंदर आप पेस्टिसाइड के अंदर भी इसको यूज कर सकते हैं। तो इन तीनों में से आप कोई भी एक अच्छा पंप ले लें जिसकी आपको जरूरत हो। अब इसको यूज कैसे करना है पेस्टिसाइड को, इसका सबसे आसान तरीका है, जो भी पेस्टिसाइड आपने मार्केट से खरीदा है आप इसको पंप के अंदर डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे, क्योंकि देखिए जो Temprid होता है वो एससी फॉर्म में होता है, तो उसको भी अच्छे से मिक्स करना बहुत जरूरी है पहले, और जो आइकॉन है वो पाउडर फॉर्म में है, तो इसको भी अच्छे से मिक्स करना जरूरी होता है। इसका सबसे अच्छा तरीका क्या है, पहले पंप के अंदर आप अपना जो भी आप कोई पेस्टिसाइड लिया है उसको डाल लें और उसके अंदर एक लीटर या डेढ़ लीटर पानी डालें और उसको अच्छे से मिक्स करें। मिक्स करने के बाद फिर इसके अंदर और पानी डालें। तो दोस्तों ये तरीका है इसको रेडी करने का सॉल्यूशन को। अब इस सॉल्यूशन को यूज कैसे करना है चलिए वो भी मैं आपको बता देता हूं। इसको मैं अपने घर के अंदर यूज करके दिखाता हूं, क्योंकि लॉकडाउन लगा हुआ है, बाहर तो कहीं यूज नहीं कर सकते, अपने घर में ही यूज कर सकते हैं। चलिए वो मैं आपको दिखा देता हूं। दोस्तों मैंने सॉल्यूशन Battery operated pump में बना दिया है, बस आपको बताने के लिए, क्योंकि मेरे पास जो है दूसरे वाले पंप अवेलेबल नहीं थे। मेरी तो आपको सिंपल सलाह है, या तो आप पांच लीटर वाला हैंड स्प्रे पंप ले लें या दो लीटर वाला ले लें, वो काफी कंफर्टेबल होते हैं यूज करने में, क्योंकि इसमें फटाफट सॉल्यूशन निकलता है, इसलिए फटाफट यूज करना पड़ता है, तो चारों तरफ पानी पानी हो जाता है। तो घर के लिए सबसे बेस्ट पांच लीटर वाले और दो लीटर वाले स्प्रे पंप सही हैं। तो चलिए दोस्तों सॉल्यूशन हमारा रेडी है। अब मैं आपको बताऊंगा spider treatment के लिए आपको अपने घर के अंदर स्प्रे कैसे करना है। लेकिन उससे पहले मेरी आपको एक सिंपल सलाह है, आप अपने घर में किसी भी तरह का पेस्टिसाइड का या केमिकल का यूज अगर कर रहे हैं तो एक बात का ध्यान आपको जरूर रखना है कि आपको Mask और ग्लव्स जरूर पहनने हैं। फिलहाल चूंकि मैं आपको बता रहा हूं, अभी केवल Mask लगा रहा हूं, ग्लव्स मैं नहीं लगा रहा हूं। आप अपने घर के अंदर अगर बैगोन या हिट का भी स्प्रे कर रहे हैं तो भी इस बात का हमेशा ध्यान रखना कि Mask जरूर पहनना है आपको। ठीक है दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों मोस्टली जो स्पाइडर होती हैं वो घर के अंदर कोनों के अंदर अपने नेट बनाती हैं या ऐसी जगहों पर रहती हैं जहां दो ऑब्जेक्ट नजदीक होते हैं उनके बीच में अपना नेट बना लेती हैं। तो ऐसी जगहों पर हमें स्प्रे करना ही करना है। चलिए मैं आपको बताता हूं कैसे। इस तरह से आपको स्प्रे करना है एक फीट दूर से, धीरे धीरे करते हुए आप आ जाएंगे। इस तरह से कोने लेने हैं और ऐसे फिर ये दोनों तरफ के कोने ले लेने हैं ऐसे। इस तरह से हम पूरे घर के कोने ले लेंगे और साथ में दरवाजे के बैक साइड का एरिया इस तरह करके। अब ऐसे ही हम इधर से ले लेंगे ये। और इस पेस्टिसाइड की खास बात क्या है दोस्तों, मैंने यहाँ आइकॉन पाउडर यूज किया है। इसका जो असर रहता है वो नॉर्मली दो से तीन महीने रहता ही रहता है। स्पाइडर के अलावा ये मच्छर, मक्खी, कॉकरोच और चींटियों पे भी इसका असर बहुत ही अच्छा होता है। और ऐसे ही दोस्तों Temprid भी बहुत ही अच्छा पेस्टिसाइड है। Temprid तो तकरीबन पचास तरह के इंसेक्ट्स को कवर करता है। मच्छर, मक्खी, कॉकरोच और चींटे वीटियों पे भी इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट रहता है। तो आप चाहें तो आप Temprid भी यूज कर सकते हैं। दोस्तों ऐसे ही हम फ्रिज के, सोफों के और बेड के पीछे का एरिया ले लेंगे। तो दोस्तों ये तरीका है। इस तरीके से आप अपने पूरे घर में जहां पर भी कोने हैं, घर के सोफों के पीछे का एरिया, बेड के नीचे का एरिया है, वो सारा एरिया हम इस तरह से कवर करेंगे। तो इस तरह से आपकी जो है मकड़ी का ट्रीटमेंट हो जाएगा और आपको मकड़ियों से दो तीन महीने के लिए छुट्टी मिल जाएगी और दो तीन महीने के बाद आप इसको दोबारा यूज कर लेंगे। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये तरीका है spider treatment करने का। अगर ये ट्रीटमेंट आप खुद करना चाहते हैं तो सारे पेस्टिसाइड की डिटेल मैंने वीडियो के नीचे दे दी है, वहां से जाके पेस्टिसाइड परचेस कर सकते हैं और अपने घर के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर आप ये ट्रीटमेंट हमसे कराना चाहते हैं तो आप हमारे दिए हुए नंबर पे कॉल करके हमारी टीम को बुला सकते हैं और हम आपको बेस्ट सर्विस इंश्योर करेंगे। ठीक है दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है, यूजफुल लगी है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर करें जिससे कि उनको इस बारे में पता चल सके और वो अपने घर के अंदर इस तरह से ट्रीटमेंट कर सकें। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।